गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, तैयार है अपन अपने ssc के मॉक नंबर 69 के साथ स्टार्ट करते हैं paper solution. ANUSHKA ACADEMY, ANUSHKA ACADEMY Rajasthan के सर्वश्रेष्ठ शिक्षण संस्थान है, जहाँ इन सभी के गाइडेंस हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये हमारे ANUSHKA ACADEMY के की पॉइंट्स हैं और ये है आपके आज के पेपर के आंसर की। एक बार आप चेक कर लीजिए, फिर अपन एक एक क्वेश्चन डिटेल में डिस्क्राइब चेक करेंगे। क्वेश्चन नंबर 90 का आंसर ऑप्शन नंबर 3 है, ध्यान रखिएगा। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा है कि 15 अगस्त 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन था। ठीक है, अब अपने क्लास में पढ़ा, जब डायरेक्टली दिन पूछा जाता है तो आपको फर्स्ट जब से कैलेंडर स्टार्ट होता है तब से कैलकुलेशन स्टार्ट करनी पड़ती है। कैलेंडर स्टार्ट कब हुआ था? 0101 में। ठीक है, कैलेंडर अपने स्टार्ट कब हुआ था? यहाँ आपका कैलेंडर स्टार्ट हुआ, तो वहाँ से आपको यहाँ तक आके कैलकुलेशन करनी है। तो आपको लग रहा होगा बहुत टफ है। इसका सिंपल पैटर्न अपन क्या सीखा था कि अपने पास एक्स्ट्रा दिन पता करने, हर 100 साल में कितने एक्स्ट्रा दिन होते हैं? 5, 200 साल में 3, 300 साल में 1 और 400 साल में 0। ठीक है, तो अपने को पहले पहुंचना कहाँ पर, आपको 15 अगस्त 2010 की कैलकुलेशन करनी है आपको। सबसे पहले सन 2000 तक अगर आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपके पास कितने दिन एक्स्ट्रा आएंगे? 0, क्योंकि 400 साल में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं? 0। 800 साल में 0, 1200 में 0, 1600 में 0 और 2000 में भी 0। उसके बाद 2010 आपका रनिंग में चल रहा है, कंप्लीट कौन सा हो गया? 2009। अब 2009 के बीच में लीप ईयर कितने आए होंगे? 2004 और 2008, तो दो तो आ गए आपके लीप ईयर। हर लीप ईयर में 2 दिन एक्स्ट्रा होते हैं, 2 इंटू टू कितना आ जाएंगे? 4। और उसके बाद आपके आ जाएंगे 7 सिंपल ईयर। हर सिंपल ईयर में एक दिन एक्स्ट्रा होता है, 7 into one is equal to seven, यहाँ तक हो गया। तो ये अपनी कैलकुलेशन कहाँ तक होगी? 31 दिसंबर 2009 तक। अब फर्स्ट जैन 2010 से 15 अगस्त 2010 तक के दिन गिनने हैं। ओके, जनवरी में अपने पास कितने दिन एक्स्ट्रा आते हैं? 3। फरवरी में कितने आते हैं? 0। फरवरी के बाद मार्च में 3, क्योंकि 2010 आपका क्या सिंपल ईयर है तो फरवरी में 28 दिन होंगे, 0 दिन एक्स्ट्रा आएंगे। जनवरी में 3, फरवरी में 0, मार्च में 3, अप्रैल में 2, मई में 3, जून में 2, जुलाई में 3 और अगस्त में कहाँ तक जाना है? 15 अगस्त। इसमें कितने एक्स्ट्रा हो जाएंगे? 1। अब इसमें भी अपन क्या निकालते हैं? सेवन सेवन के निकाल देते हैं। 7 का जहाँ पेयर बन रहा हो, तो एक तो आपका 7 का पेयर बन रहा है यहाँ पर, एक आपका 7 का पेयर बन रहा है यहाँ पर, तो आपको कितने दिन एक्स्ट्रा मिल गए यहाँ पर? कहाँ तक? 15 अगस्त 2010 तक कितने दिन एक्स्ट्रा मिल गए? 3। वापस 7 हटा दो और ये 4 और 3 भी कितने हो गए? 7। तो आपके पास कितने दिन एक्स्ट्रा बच गए? 0। तो आपको मैंने क्या कहा था, 0 आंसर आता तो अपने क्या हो जाएगा? संडे। तो यहाँ पर आंसर कितना आ जाएगा? संडे। 15 अगस्त 2000 दिन को कौन सा दिन था? Sunday. Next question, next question है, ये पूछ रहा है घड़ी में जब चार बज के बीस मिनट हो रहे होंगे तो उस समय घड़ी की दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का एंगल बन रहा होगा। टाइम हो रहा है चार बज के बीस मिनट, ठीक है, ये मिनट का सुई 20 मिनट पे फिक्स यहाँ पर होगा और घंटे वाला कांटा चार से आगे शिफ्ट हो चुका होगा। ठीक है, थोड़ा सा आगे शिफ्ट हो चुका होगा। आपको ये एंगल बताना है इनके बीच में कितना हो रहा है। तो ये घंटे वाला कांटा कितना आगे खींच सकता है, जितना मिनट होता है। घंटे वाला कांटा एक मिनट में कितना चलता है, आधा डिग्री। टाइम कितना हो रहा है, बीस मिनट, तो बीस का आधा कितना होता है, दस डिग्री। तो कितना आगे खिसक चुका है, दस डिग्री। इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ जाएगा, टेन डिग्री, दस डिग्री। ऑप्शन नंबर वन कितना खिसकेगा, दस degree. Next question, next mathematical operation का क्वेश्चन है आपका। यहाँ पर कुछ जगह मिसिंग है जिसमें से आपको सिंबल फिल करना है और आपको आंसर पता करना है। ठीक है, सबसे पहले अपन फर्स्ट को चेक करते हैं। अगर मैं यहाँ पर twenty six two five five two equal to eight, option number one divide plus minus और मल्टीप्लाई। अकॉर्डिंग टू बोर्ड में सबसे पहले डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा थर्टीन, फिर मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा टेन, बीच में कितना बच गया प्लस फाइव माइनस का टेन, थर्टीन और फाइव कितना हो जाएंगे eighteen minus ten is equal to कितना आ गया एट। आपको चाहिए भी कितना था एट। ऑप्शन नंबर वन आपका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर वन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, ये भी आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन है। इसमें आपके सिंबल की जगह आपको इनमें से एग्जैक्ट मैथमेटिकल आपके साइन लगाने हैं। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं thirty five fourteen seven one five. ठीक है, परसेंटेज का मतलब क्या बोल रहा है, परसेंटेज का यहाँ मतलब है मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई, और एक लास्ट में भी आपके आ जाएगा मल्टीप्लाई। उसके बाद आ रहा है एंड, एंड का मतलब क्या है डिवाइड, एंड का मतलब आ जाएगा डिवाइड। उसके बाद at the rate, at the rate का मतलब है माइनस। तो सबसे पहले आप करेंगे बोर्ड मास के थ्रू डिवाइड, कितना आ जाएगा टू, आगे कितना मल्टीप्लाई में thirty five minus one into five कितना हो जाएगा फाइव, फिर मल्टीप्लाई करेंगे seventy minus five is equal to कितना आ जाएगा सिक्सटी फाइव। आपका आंसर आएगा option number four, option number four. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपको एक वर्ड दे रखा है हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया। ठीक है, ये बोल रहा है कि इससे इन चारों में से कौन सा वर्ड नहीं बनेगा। Metro, M E T R O, M E T R O metro इसके अंदर है, term T E R M ये भी इसके अंदर है, अगला hyper H Y P E R ये भी इसके अंदर है, अगला R E S T rest, इसके अंदर एस्ट नहीं कहीं पर भी नहीं है, तो इससे आपका रेस्ट नहीं बनेगा, इससे रेस्ट नहीं बनेगा। नेक्स्ट है, आपके सामने कुछ वर्ड दे रखे हैं और उसने बोला है कि इनको अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी आपको जमाना है करेक्ट ऑर्डर में। ठीक है, अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी जमाना है, तो डिक्शनरी में जो छोटा होता है वो पहले आता है, बड़ा होकर बाद में आएगा। सबसे पहले अगर अपन देखते हैं तो इसमें देखिएगा, इसमें एफ के बाद ए आ रहा है, इसमें एफ के बाद ए आ रहा है, बाकी तीनों में आपके एफ के बाद आर आ रहा है, तो इन दोनों में से आपके फर्स्ट सेकंड आएगा। अब इसमें भी एफ ए है, इसमें भी एफ है, एफ ए के बाद इसमें क्या आ रहा है एन, इसमें क्या आ रहा है टी, तो ये तो आ जाएगा नंबर वन पे और ये आपका आ जाएगा नंबर टू पे। तो सबसे पहले क्या आ जाएगा थ्री, उसके बाद आ जाएगा फाइव। थ्री फाइव किसमें दिख रहा है आपको? सब में थ्री फाइव दिख रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में। उसके बाद अपन देखते हैं तो सब में आपको एफ आर के बाद अलग अलग में, इफ एफ आर के बाद ए दिख गया, एफ आर के बाद ई दिख गया और एफ आर के बाद आई दिख गया। तो सबसे पहले F R A option number one आ जाएगा, फिर एफ आर आई है इसमें और इसमें एफ आर ई, फिर ऑप्शन नंबर टू, फिर ऑप्शन नंबर फोर। तो क्या आ जाएगा three five one two four, three five one two four option number one, three five one two four option number one. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपके सामने चार डायग्राम दे रखे हैं और तीन वर्ड दे रखे हैं। उन तीन वर्ड के अकॉर्डिंग इन चारों में से कौन सा डायग्राम होगा? ग्रैंड मदर, मदर और डॉटर। सबसे पहले इस कंसेप्ट को समझिएगा। इस दुनिया की जितनी भी माताएं हैं, जितनी भी मदर है, वो किसी न किसी की बेटी तो रही होगी, और जितनी भी दादी माँ है वो भी किसी न किसी की बेटी रही होगी। तो इससे ये कंफर्म हो गया कि इस दुनिया की जितनी भी दादी माँ किसी की बेटी है, इसमें जितनी भी मदर वो भी किसी की बेटी है। और जो दादी माँ है वो दादी माँ पहले कभी ना कभी मदर बनी होगी, तब वो दादी माँ बनी है। ठीक है, तो इससे कंसेप्ट समझ में आ गया कि इस दुनिया की जितनी भी ग्रैंड मदर है वो किसके अंदर आ जाएगी? मदर के अंदर। और जितनी भी मदर है वो किसके अंदर आ जाएगी? डॉटर के अंदर। तो इसका आपका आंसर आ जाएगा option number four. Option number four, अंदर वाला ग्रैंड मदर, मदर और डॉटर। क्या कंसेप्ट निकलेगा? All grand mother are mother, बिल्कुल सही है, और all grand mother are daughter, ये भी सही है। ऑल मदर आर डॉटर, ये भी सही है। ठीक है, अब सारी सारी डॉटर मदर अभी बनी नहीं है, कुछ बनी है, और सारी सारी मदर अभी डॉटर अभी दादी माँ बनी नहीं है, कुछ बनी है। आंसर आएगा option number four. Next question, next आपको क्वेश्चन है सिलोजिज्म का। इसमें स्टेटमेंट दे रखे हैं, उसके बाद दो कंक्लूजन दे रखे हैं, आपको चेक करना है। फर्स्ट दे रखा है ऑल कैट आर डॉग, सारी की सारी कैट क्या आ रही है? डॉग के अंदर आ रही है। Second, some dog are rude, कुछ डॉग क्या आपके रूड है, और नो रूड इज रेबिट, कोई भी रूड आपका रेबिट नहीं है। ठीक है, अब ये वाला रेबिट इस रूड को टच नहीं कर सकता, तो ये रेबिट इस कैट को डॉग को टच कर सकता है। अगर अपन एक डायग्राम और बनाते हैं इसका सेकंड डायग्राम, तो देखिए सेकंड डायग्राम क्या हो जाएगा, ये आपका कैट ये किस में आ जाएगा? डॉग में, और रूड किसको टच कर रहा है? डॉग को, तो कैट को भी टच कर लेगा रूड। रूड और रेबिट टच नहीं होना चाहिए, तो रेबिट कहाँ आ जाएगा आपका? इधर आ जाएगा, इनको टच कर सकता है। वो आपका नॉर्मल डायग्राम है, ये आपका पॉसिबल डायग्राम है। क्योंकि अपन डबल डायग्राम बनाए तो डबल डायग्राम में क्या होता है, अगर दोनों में वो चीज़ सही है तो सही, और किसी भी एक में गलत है तो गलत। First line, all cat are rude, क्या सारी सारी कैट रूड है? नहीं है। क्या सारी सारी कैट रूड है? नहीं है। First one is wrong. Second, no rabbit is cat, कोई भी रेबिट कैट नहीं है। अगर आप सिंगल डायग्राम बनाएंगे तो आप राइट करके जाएंगे, मगर आप देख सकते हैं कि रेबिट कैट से टच हो सकता है, पॉसिबिलिटी तो है ही है। एक में रॉन्ग एक में राइट, तो क्या हो जाएगा वापस रॉन्ग। तो इसका आंसर आ जाएगा नाइदर वन नॉर टू, पहला भी गलत है और दूसरा भी गलत है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट, नेक्स्ट इसने आपको वापस तीन नाम दे दिए हैं, फर्स्ट क्लॉक, दूसरा डिजिटल वॉच और तीसरा मिनट हैंड, ठीक है। मिनट हैंड किसके अंदर होता है? क्लॉक के अंदर होता है। दूसरा डिजिटल वॉच क्या काम आती है? एक घड़ी का काम ही करती है, ठीक है। तो ये दोनों एक तरीके से घड़ी के ही पार्ट हुए, ठीक है। तो क्या आ जाएंगे, दोनों आपकी घड़ी के अंदर आएंगे। क्यों समझिएगा, दोनों का आपस में लिंक है ही नहीं, पहला होगा नहीं, दोनों कुछ कुछ होंगे नहीं, घड़ी मिनट हैंड पूरा घड़ी के अंदर ही आएगा, ठीक है, अंदर आ जाएगा। वापस देखिए मिनट हैंड और आपका डिजिटल जो वॉच है उनका आपस में तो कोई लिंक होगा नहीं, दोनों अलग अलग होंगे। तो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है बच्चों, इसका आंसर आपका option number four. Next, next question है आपका डायरेक्शन का। इसमें क्या दे रखा है, रवि, विष्णु, आलोक और देवेश, ये सब मिलकर खेल रहे हैं, लूडो खेल रहे हैं। तो लूडो जब खेलते हैं तो आमने सामने एक दूसरे के ऐसे बैठ के लूडो खेला जाता है, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन दे रखा है रघु और विष्णु का फेस एक दूसरे की ओर है, मतलब रघु और विष्णु एक दूसरे के आमने सामने बैठे हुए हैं, और दूसरा आलोक और देवेश भी एक दूसरे के आमने सामने बैठे हुए हैं, ठीक है। कंडीशन दे रखी है, if Devesh is sitting to the left of Vishnu, Devesh कहाँ बैठा हुआ है, विष्णु के लेफ्ट में बैठा हुआ है, और विष्णु का फेस कहाँ पर है, नॉर्थ की ओर। तो विष्णु का फेस नॉर्थ की ओर कब होगा, जब विष्णु कहाँ बैठेगा, यहाँ पर, और देवेश कहाँ बैठा हुआ है, इसके लेफ्ट में, तो इसके लेफ्ट में देवेश कहाँ जाएगा, यहाँ पर, ठीक है। इतने कंडीशन दे रखी है। अब अपने को पता है कि देवेश और आलोक पार्टनर है, तो आलोक कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर, और विष्णु के सामने कौन बैठा हुआ है, रघु, तो रघु कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर। ये आपका प्रॉपर डायग्राम बन गया। इसके बाद क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो आलोक का मुंह किस दिशा की ओर है, तो आलोक का फेस किधर है, वेस्ट डायरेक्शन में, तो आंसर आ जाएगा वेस्ट, इसका आंसर आ जाएगा वेस्ट, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ब्लड रिलेशन का, ठीक है। इस क्वेश्चन को ओरली पढ़ के करेंगे। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, निर्भय ने निकिता को अपने दादा के इकलौते बेटे की बहन के रूप में इंट्रोड्यूस कराया। निर्भय ने क्या बोला, निकिता जो है उसके दादा के इकलौते बेटे। अब दादाजी के इकलौते बेटे कौन होते हैं, पापा, क्योंकि एक ही बेटा है इसलिए पापा होंगे। और पापा की बहन आपकी क्या कहलाएगी, पापा की बहन आपकी बुआ, और बुआ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, आंट। यहाँ पर आ जाएगा आंसर आंट। क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा है, निकिता का निर्भय से क्या रिलेशन है, निकिता निर्भय की क्या है, बुआ है, आंसर आ जाएगा आंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेश और सुरेश आर ब्रदर। महेश और सुरेश आपस में क्या है, भाई है, ठीक है। महेश और सुरेश जो है आपस में क्या है, दोनों भाई है, ठीक है। देन दे रखा Om Prakash is the father of Mahesh. Mahesh के फादर का नाम क्या है, ओम प्रकाश। ये कौन है, महेश के फादर है, प्लस, और ये दोनों भाई है तो ये भी क्या हो जाएंगे, प्लस दोनों आपस में। नेक्स्ट लाइन दे रखी है, Piyush is the brother of Kavya and Kavya is the daughter of Suresh. Suresh तो सुरेश की बेटी का नाम क्या है, काव्या, और काव्या के भाई का नाम क्या है, पीयूष।
ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, how is Mahesh related to Piyush. इस महेश का इस पीयूष से क्या रिलेशन है? तो ये पीयूष के पिताजी हैं सुरेश, और पापा का भाई क्या हो जाते हैं? चाचा जी, अंकल। आंसर आ जाएगा अंकल। इसका आंसर क्या आ जाएगा आपके? अंकल। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, अगर किसी कोड लैंग्वेज में आर आई जी एच टी को अपन ऐसे लिख सकते हैं, फ्रेंड को अपन ऐसे लिख सकते हैं, तो उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए डिनर को अपन क्या लिखेंगे? इसमें सबसे पहले अपन पकड़ेंगे इसका फर्स्ट लेटर में क्या है आर, और इसमें आर कहाँ पर लिखा हुआ है सेकंड लेटर पे। इसमें इस आर के लिए सिंबल क्या है एट द रेट, और इसमें भी आर के लिए सेकंड जगह पे क्या है एट द रेट। तो यहाँ कंफर्म हो गया कि जो जिस पोजीशन पर वो उसका क्या है सिंबल है। ठीक है, तो चेक करते हैं इसमें, इसने पूछा है डिनर का, तो डी आपके कहाँ पर आ रहा है लास्ट में, लास्ट में क्या आ रहा है एंड, तो पहले आ जाएगा एंड, उसके बाद आ रहा है आई, आई आपके सेकंड नंबर पे, इसके क्या आ रहा है हैश, उसके बाद दो बार एन आ रहा है, एन आपका कहाँ है सेकंड लास्ट पे, सेकंड लास्ट पे क्या आ रहा है आपके ये वाला सिंबल दो बार आ जाएगा। उसके बाद ई आर, ई आपके कहाँ है वन टू थ्री फोर्थ नंबर पे, फोर्थ नंबर पे आपके क्या आ रहा है ये आ रहा है, और लास्ट में क्या आ रहा है आर, आर के लिए क्या आ जाएगा एट द रेट। ये वाला साइन आपको कहाँ दिख रहे हैं सिंबल आपको ऑप्शन नंबर फोर में, ऑप्शन नंबर फोर में इसका आपका आंसर आ जाएगा option number four. Next question, next है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कोडिंग डिकोडिंग का है ये, ठीक है। ये बोल रहा है किसी कोड लैंग्वेज इंग्लिश को आप लिख रहे हो G P I N K U G, उसी पैटर्न से फॉरेनर को लिख रहे हो H Q T H Q T G K I P, तो उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए अपन हॉर्स को क्या लिखेंगे, तो पहले पैटर्न पकड़ लेते हैं। इंग्लिश को क्या लिख रहा है E N G L I S H, ठीक है। इंग्लिश को इसने क्या लिखा है G P I N K U J, E के बाद जी पे क्या छोड़ा अपन ने F N O P G H I L M N I J K S T U H I J, सब में क्या चल रहा है एक एक का गैप चल रहा है। तो इसी पैटर्न से अपन हॉर्स का आंसर निकाल सकते हैं। एच के बाद आई को छोड़ा जे, ओ के बाद पी को छोड़ा क्यू, आर के बाद एस को छोड़ा टी, एस के बाद टी को छोड़ा यू, टी के बाद एफ को छोड़ा वी। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा J Q T U V, J Q T, अच्छा यहाँ पर ई है ना, ई एफ, यहाँ जी आएगा बच्चों, ई एफ जी, तो क्या आ जाएगा J Q T U G, option number four, option number four. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट।
नेक्स्ट आपके सामने चार वर्ड दे रखे हैं, नंबर दे रखे हैं, इन नंबर में से अलग कौन सा है। तो अपन ने क्लास में बच्चों क्या पढ़ा था, सबसे पहले आपको स्ट्राइक करना है कोई स्क्वायर है आ, या क्यूब है या प्राइम नंबर है। इसमें स्क्वायर एक भी नहीं है, क्यूब एक भी नहीं है। अब इसमें देखते हैं तो ये अकेला आपका क्या है, प्राइम नंबर है, और बाकी तीनों आपके क्या आ जाएंगे, नॉन प्राइम नंबर। तो आंसर कितना आएगा इसका, थर्टी सेवन। आंसर कितना आएगा, थर्टी सेवन। नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामने चार वर्ड दे रखे हैं, सल्फर, गोल्ड, सिल्वर, कॉपर। तो गोल्ड, सिल्वर और कॉपर तो आपके क्या है, मेटल है। सल्फर आपका क्या मेटल नहीं आता है। आंसर क्या आ जाएगा इसका, सल्फर। ठीक है, अगला, हम्म जैसे रोजर फेडरर का आ, किससे रिलेशन है, टेनिस से। उसी तरह कोबे का रिलेशन किसके साथ है, गोल्फ के साथ है। तो इसका आंसर आ जाएगा गोल्फ। नेक्स्ट है कंब्यूशन का ऑक्सीजन, फोटोसिंथेसिस। ठीक है, इसका मतलब होता है हिंदी में दहन, मतलब जलाने के लिए। जलाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, ऑक्सीजन की। तो फोटोसिंथेसिस के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, सनलाइट की। किसकी जरूरत पड़ती है, सनलाइट की। नेक्स्ट आपको एक सीक्वेंस दे रखी है, ये क्वेश्चन आपका अल्फाबेट सीरीज का, तो आपको ये बताना है कि इसमें अगला क्या आ जाएगा। ठीक है, A B C D E, तो फर्स्ट लेटर क्या आ जाएगा, एफ। एच के बाद जे पे गए, क्या छोड़ा आपने, H I J K L M N O P Q R. तो आप देख सकते हैं एफ के बाद आर किस में आ रहा है, ऑप्शन नंबर वन में आ रहा है, तो आप डायरेक्टली इसको टिक कर सकते हैं। फिर भी अगर आप करना चाहें तो देख सकते हैं एफ के बाद जी एच, ये बाद दो छोड़ेंगे, आई, आई के बाद जे के, एल, एल के बाद एम एन, ओ, ओ के बाद पी क्यू आर, आर के बाद एस टी यू, यू आ गया। ठीक है बच्चों, इसका आंसर आ जाएगा F R U O, option number one. Next next question है आपका नंबर सीरीज का, इसमें दो जगह पर मिसिंग है, आपको बताना है कि इन दोनों जगह पे क्या क्या आएगा। डिफरेंस अगर चेक करते हैं तो इनका डिफरेंस कितना है, सेवन का, इनका नाइन का, इनका इलेवन का, इसका पता नहीं, इसका पता नहीं। अगला कितना दे रखा है आपके सेवनटीन का। तो अगर सीक्वेंस फॉलो करते हैं सेवन नाइन इलेवन से, तो यहाँ आ जाएगा थर्टीन, यहाँ आ जाएगा फिफ्टीन, और इससे पहले आ जाएगा आपके फाइव, इससे पहले आ जाएगा थ्री, तो कितना आ जाएगा सिक्स, और यहाँ आ जाएगा आपके फिफ्टी वन। ठीक है, तो कितना है सिक्स और fifty one, option number one, option number one. Difference क्या चल रहा है ओड नंबर में, कैसे चल रहा है, three five seven nine eleven thirteen seventeen nineteen, ऐसे चल रहा है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपको एक डायग्राम दे रखा है और ये पूछा कि ये इन चारों में से किस में आपको एडजेक्टिव दिख रहा है, किस में आपको दिख रहा है, ये आपको चेक करना है। तो चेक करते हैं, आपको बाकी सब में देखेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। अब देखिए ये वाला पार्ट जो है इसका, ये तो आपको यहाँ डायरेक्टली दिख रहा है। सेकंड जो बच गया है कौन सा, ये वाला पार्ट, ये आपको कहाँ दिखेगा, ये आपको यहाँ दिखेगा।
ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर वन, इसका आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट है, ओके, इसमें आपको पूछा गया कि स्क्वायर कितने हैं। ठीक है, चेक करते हैं सबसे पहले वन टू और ये पूरा हो जाएगा आपका थ्री, ये वाला आपका हो जाएगा फोर, उसके बाद इन दो को ये पूरा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा आपके फाइव, ये वाला आपके हो जाएगा सिक्स और ये वाला आपका हो जाएगा सेवन। ऑप्शन नंबर फोर, आंसर कितना आ जाएगा सेवन। ओके बच्चों, नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पेपर कटिंग का। ठीक है, सबसे पहले इस पेपर को हाफ फोल्ड इधर किया है, फिर सेकंड फोल्ड इधर किया है, फिर इसने इनमें ये दो ऐसे छेद कर दिए। अब समझिएगा, अब जब इसको ओपन करेंगे तो ये दोनों डायग्राम आपके उल्टे बनेंगे, ये दोनों आपको ये बन के वापस ये आपके इधर ओपन होंगे। तो ये आपको किस में दिख रहे हैं, ये आपको दिख रहे हैं ऑप्शन नंबर फोर में। किसमें दिख रहे हैं, ऑप्शन नंबर फोर में। ठीक है बच्चों, सेकंड क्यों नहीं होगा, क्योंकि सेकंड में देखो ये है, इसमें सिक्स लाइन आ गई, लाइन कितनी फाइव है। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 99, क्वेश्चन नंबर 99 में इसने पूछा गया है कि इस जगह इन चारों में से कौन सा वाला डायग्राम फिट होगा ताकि ये कंप्लीट हो जाए। ठीक है, अगर आप इसको चेक करते हैं तो देखिएगा ये वाला पार्ट इस सर्कल के बाहर जाता है, ये आपको कहाँ दिखेगा, ऑप्शन नंबर वन में दिखेगा। टू में ये कट लाइन आई नहीं रही है, इसमें भी ये नहीं आ रहा है, इसमें भी। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन। और आज का आखिरी सवाल, ओके, इसमें देर का पी ए डी का जो रिलेशन आर डी एच के साथ है वही एस बी जी का किसके साथ होगा, तो इसको समझिएगा। पी ए डी का जो relation S sorry R R D और एच के साथ है, तो समझिएगा पी से आर गए क्या छोड़ा क्यू, ए से बी में क्या गैप है बी सी का, और डी से एच में ई एफ जी। हर बार एक एक गैप बढ़ता जा रहा है, पहले वन का गैप, फिर टू का और फिर थ्री का। तो एस बी जी में किसका क्या जाएगा, एस बी और जी, एस के बाद टी यू, बी के बाद सी डी ई और जी के बाद एच आई जे, क्या आ जाएगा के। तो आंसर आ जाएगा U E K, U E K, option number one, option number one. ठीक है बच्चों, ये था आपका आज का ssc का paper solution. I hope paper बहुत अच्छा हुआ होगा आपका, क्योंकि पेपर बहुत सिंपल था। ठीक है बच्चों, ये हमारे ANUSHKA ACADEMY के कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिनके थ्रू आप हमसे जुड़ सकते हैं, WhatsApp, Facebook, YouTube, Telegram, Instagram, और आप लाइव लोकेशन जानना चाहते हैं तो गूगल मैप के थ्रू हम लाइव लोकेशन जान सकते हैं। Thank you.